तो भई ACS के उपर इतनी सारी वीडियोस बनाने के बाद भी आप में इसे इसे बहुत सारे लोग हैं जो कॉमेट से मुझसे कॉंस्टेंटी क्वेरी से सिजेशन्स बांगते रहते हैं कि आप के लिए कौन से AC बेस्ट रहने वाला है इस्पेशली वन टन के अंदर दोस्तों I feel very glad कि आप उसे इसे क्वेरी से सिजेशन्स बांगते हैं इसी में जैसे मैं ऐसी वीडियोस आप के लिए लेकर आपाता हूँ निम्श्का दोस्तों मैं हूँ साहिल और आप देख रहे हैं कोज स्टील दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं best one done ACs के बारे में देखे दोस्तों हम already ACs के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना चुके हैं और आप कोई चीज याद दिला दूँ कि अगर आप कुछ ऐसे points के बारे में जाना चाहते हैं जो आपने हमेशा याद रखने हैं कोई भी AC को रहने से पहले then I would recommend कि आप माई पुराण वीडियो को देखिए simply उपर i button पे click करके याद कि दोस्तों कि अगर आपने उस वीडियो को पुरा end तक देख लिया बिना skip किये I can assure you कि आप AC लेने के expert बन जाएंगे दोस्तों हम औरड़ी different different brands की AC के उपर चाहे वो LG हो, IFB हो, Hitachi हो, Samsung हो दोस्तों different different brands के उपर, different different categories के उपर हम औरड़ी AC की वीडियो बना चुके हैं उन सभी की playlist में दागे दोस्तों मैं आपको उपर i button पे दे दूँ आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं लेकिन फिलाल, आज हम बात करने वाले हैं best one turn AC के बारे में रखा है मैंने सिर्फ और सिर्फ top 5 section और दोस्तों, ये AC स्पेशली उन लोगे लिए best रहने वाले हैं जिनके कमरों का size थोर सा छोटा है and I can assure you दोस्तों कि अगर आप कुछ है आप अपने लिए best one turn AC तो इस वीडियो को पुरा end तक देखिए because I can guarantee you कि आपने अगर इस वीडियो को पुरा end तक देख लिया भी दा स्किप किए आप अपने लिए best one turn AC को चुन सकेंगे तो चलिए फिर, बिना किसी देनी के, let's get started देखिए हम इतनी महनत कर क्यों रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आप के लिए ताकि आप अपने लिए एक best purchase कर सकें दोस्तों अगर आप मारी help करना चाहते हैं तो हमने description box में आपने सभी ACES के best one link दिये हैं अगर आप उन links पे click करके उन ACES को buy करते हैं तो परिए चीज तो है कि आपको एक पैसा भी एक्षा पे नहीं करना पड़ेगा दूसरी चीज है कि आप कैसा करने से हमारी और हमारी चानल की बहुत ज़दा financial help हो जाती है देखिए हम आपके लिए कोई भी sponsored content नहीं लेके आते हैं ये चानल सिर्फ और सिर्फ आप लोगी प्या की वज़े से ही चलता है चलिक रिंग back to the video वो आपस मुरते हैं टॉप 5 section की तरफ देखिए दोस्तों मेरे आने वाली ACES के लिष्ट में मैंने कोई भी as such ACES की numbering नहीं करी है क्योंकि मेरे यसाब से सारे ACES आपके लिए एक best choice बन सकते हैं ये चीज़ यादा कि दोस्तों कि जितने भी ACES हैं इन सब के price range भी almost similar ही है लेकिन दोस्तों मैं आपको अपनी personal recommendation जरूर दूँआ आने वाली AC लिष्ट के अंदर दोस्तों इस AC cooling capacity आपको 3450 watts देने को मिल सकती है दोस्तों ये पूरा जो AC है ये एक 1 ton का AC है ये भी याद रखिए दोस्तों कि इस AC के अंदर आपको मिल जाएगा inverter compressor जो की बहुत smartly और बहुत efficiently act करता है दोस्तों इस AC जो पूरा है ये पूरा इसके अंदर auto convertible आपको option देने को मिल जाएगा यानि कि ये पूरा AC है totally automatically guess कर सकता है कि आपके रूबी कितनी capacity है कितने लोग उसके अंदर है दोस्तों उस हिसाब से अपने cooling temperature को adjust करता रहेगा दोस्तों ये एक Wi-Fi AC है यानि कि आप इसको full control कर सकते हैं किधर से भी और कहीं भी दोस्तों ये भी यार रखी कि इसको आप काफिसानी से voice control भी कर सकते है यानि कि Amazon Alexa और Google Assistant का आपको totally इसके इसके अंदर support टेकने को मिल जाएगा प्लस दोस्तों आप इस AC के इंदर smart diagnosis भी कर सकते हैं वो भी totally automatically दोस्तों यार रखी जो पूरा AC है stabilizer free operation पर चल सकता है यानि कि stabilizer के बिना run कर सकता है लेकिन अगर आपके यापे voltage fluctuations बहुत जादा होती है दिन stabilizer आप definitely consider कीजिएगा दोस्तों इस AC के इंदर आपको मिल जाएगा copper condensers जो की बहुत ज़ादा low maintenance होता है इतना ही दोस्तों ये better रहता आप ही cooling के लिए प्लस bluefin technology का भी इस्तेमाल किया गया है दोस्तों जो की best रहती है heat transfer में प्लसादी से दोस्तों इसमें जंग भी बिल्कुल भी नहीं लगता है दोस्तों इस AC के noise level आपको सिर्फ और सिर्फ 37 decibel तक की देने को मिल सकते है इस AC की IC rating आपको 3.95 देने को मिल सकती है दोस्तों 500 दे कहते हैं जब पूरा AC है around 676 units of electricity को consume करता है every year और 500 की तर से दोस्तों आपको इस AC मिल जाती है एक साल की warranty इसके PC मिल जाती है को 5 साल की warranty और compression मिल दी है आपको 10 साल की terrific warranty दोस्तों इस AC का price आपको करीब 34,000 रोपीस के आस तेने को मिल जाएगा दोस्तों आप चाहें तो इसको बिलकुल check out कर सकते हैं याद ही सभी AC's के best bank link आपको नीच चेरिस इंबॉक्स में देने को मिल जाएगे देखिए दोस्तों हम खोच जीर है आपके पैसे बचाना हमारी number one priority है तो अगर आपकी इस वीडियो से help होती है थोड़ी बहुत value आपको इस वीडियो से मिलती है प्लीज इस वीडियो को like दूरू कर दीजेगा आप चाहल को subscribe भी कर सकते हैं दोस्तों अगर आप subscribe करने के साथ साथ bell icon को भी दबा देंगे तो हम कभी भी कोई भी नई वीडियो डालेंगे या आपके बास जट से notification भी आएगी और दोस्तों इनकीस आपने डीज और सेल्स के बार में 24 घंटे अपडेटर रहना चाहते हैं तो आप टेलियाम साल को भी जॉइंग कर सकते हैं तो अपने बाक टो दे वीडियो और अपस बरते हैं तॉप 5 सेक्शन की तरह तो अप नेक्स्ट वी हाफ वोल्पूल इंवर्टर स्प्रिट एस का पूरा मौड नेम आप अपरी स्ट्रीम पर देख सकते हैं दोस्तों ये एक 5-star efficient AC है ये चीज यादा कि दोस्तों कि इस AC की cooling capacity आपको 3530 watts देखने को मिल सकती है दोस्तों इस AC capacity आपको 110 देखने को मिल जाएगी यादा कि दोस्तों कि इस AC के अंदर लगा हुआ है inverter compressor जो की बहुत smartly और बहुत efficiently act करता है माईनि ये एक 4-in-1 convertible AC भी है इस AC के साथ आप काफी अशाइस दोस्तों high ambient operation run कर सकते हैं यानि कि ये 52 degree Celsius दोस्तों काफी अच्छ से कामयाब है प्लस इस AC के अंदर आपको मिल जाएगा dust filter भी दोस्तों इस AC में कमाल की चीज यह है कि आपको मिल जाता है self clean का option यानि कि AC को बन कने के बाद इसके जो fan दोस्तों थोड़ी दिर तक घूमता रहेगा जब तक आपके evaporator coil जग है वो पूरी तरह dry and clean नहीं हो जाते है दोस्तों इस AC के अंदर आपको मिल जाता है self diagnosis का option B प्लस इस AC में है 100% copper condenser दोस्तों इस AC मिल जाता है आपको hidden display जाने कि दोस्तों आपको थोड़ी बहुत भी अगर light से दिक्कत होती है रात को सोते समय तो इस AC के अंदर इससे बिलकुल भी नहीं होने वाली है in case दोस्तों AC के चलते बें light चुल जाती है वो अब पिस आतरती दोस्तों तो इस के अंदर आपको मिल जाएगा auto restart का feature जो कि आपके AC को light आते ही automatically on भी कर देगा दोस्तों इस AC के जो noise levels आपको सिर्फ और सिर्फ 31 dB को मिल सकते है इस AC की IC rating आपको terrifically 4.7 दिको मिल सकती है दोस्तों याद रखी की पूरा AC अराउंड सिर्फ और सिर्फ 581 units of electricity को consume करता है every year which is amazing आपको बिजडी के बिल की tension बिल्कुल भी नहीं लेनी है याद रखे दोस्तों इस AC के तरा आपको मिल जाती है एक साल की warranty इसकी PC मिल जाती है आपको एक साल की warranty आपको 5 साल की warranty दोस्तों वारेटी थोड़ी सी कम है लेकिन AC बहुत शानदार है इस AC का प्राइस अब उक्रीब करीद 33,000 बिलोपीस के आस ने को मिल जाएगा तो आप चाहेद इसको बिल्कुल चेक आउट कर सकते हैं आप नेक्स्ट वी हाफ सामसंग इंवर्टर स्पेट AC का पूरा मॉड लेम आप बिली स्ट्रीम पर देख सकते हैं यह चीज़ या दखे कि एक 4 स्टार एविशेंट AC है इस AC कोलिंग कपासिटी आपको 3300 बार्स देने को मिल सकती है दोस्तो यह चीज़ या दखे कि इस AC कपासिटी आपको 110 देने को मिल जाएगी इस AC में लगा हुआ है डिजिटल इंवर्टर कंपरेसर जो की बहुत स्मार्टी और बहुत एफिशेट्ली आग करता है इतना ही दोस्तो इस AC में मिल जाएगा आपको 4-way auto swing जो की Samsung की खासियत है और दोस्तो इस AC के अंदर भी आप auto clean operation run कर सकते हैं यानि की AC बंद होने के बाद दोस्तो आपका fan है थोड़ी दे तक घूमता रहेगा जब तक आपके coils totally dry and clean नहीं हो जाते दोस्तो इस AC में आपको मिल जाएगी है wind free cleaning यानि की दोस्तो इस AC में लगे हुए है 2300 micro holes जिसकी बदत से आपकी totally wind free cooling होती है प्लस दोस्तो अगर आप wind free cooling का इस्तेमाल करते हैं तो आप around 77% energy save भी कर सकते हैं जोस्तो ये चीज़ याद है कि इस AC के देर को मिल जाएगा copper condenser copper condenser में मिल जाती है आपको dure of wind ultra protection यानि कि दोस्तो जो आपको condenser है harsh filter से साथ साथ corrosion से भी बहुत अच्छे से बच सकता है जोस्तो इस AC मिल जाएगा आपको anti-bacterial filter यानि कि पूरा AC है air purifier की तरह काम भी कर सकता है जोस्तो इस AC की IC rating आपको 4.09 देर को मिल सकती है और याद कि पूरा AC है around 624 units of electricity को consume करता है every year याद कि जोस्तो इस AC के noise levels आपको सिर्फ और 21 decibel के मिल सकते हैं याद की बहुत जादा कम है इत्माइन दोस्तो इस AC मिल जाती है आपको एक साल की warranty और करप्रेसर मिल भी है आपको 10 साल की terrific warranty दोस्तो इस AC का प्राइस आपको करी 30,000 रुपीस की आज मिल जाएगा तो आप चाहें तो इसको बिलकुल चेक आउट कर सकते हैं आप नेक्स्ट वी हाफ दायकिन इन्वर्डर स्पेट AC इसको पूरा मॉडल एम आप अपनी स्ट्रीम में देख सकते हैं दोस्तों यह एक 4 सार एफिशेंट AC है इस AC कोलिंग कपासिटी आपको 3520 वार्ट सिखनी को मिल सकती है इस AC कपासिटी आपको 110 वी को मिल जाएगी या कि दोस्तों कि इस AC के अंदर आपको मिल जाता है inverter compressor जो की बहुत smartly और बहुत efficiently act करता है इस AC के साथ आप काफी असानी से high ambient operation run कर सकते है यारे कि दोस्तों जो पूरा AC है 52 degree Celsius में दोस्तों बहुत अच्छे से काम्याब है इतना इन इस AC के अंदर आपको मिल जाता है 3D airflow जो की बहुत कमाना की चीज़ है दोस्तों इस AC में मिल जाती है आपको dew clean technology भी प्लस triple display भी है दोस्तों लेकिन सबसे कमाना की चीज़ यह है कि इस AC में आपको PM 2.5 filter के साथ साथ मिलता है एक HD filter भी दोस्तों यह पूरा AC air purify की तरह काम तो करता ही है प्लस यह dehumidify की तरह काम भी करता है दोस्तों यहाँ पे इस AC के अंदर आपको मिल जाता है auto clean operation भी प्लस बहुत fast cooling भी करता है दोस्तों यह पूरा AC है around 680 units of electricity को consume करता है every year दोस्तों यहाँ पर डाइगिंग के दरफ से आपको मिल जाती है इस AC के उपर एक साल की warranty PC मिलती है आपको 5 साल की warranty और पर से मिल जाती है आपको 10 साल की terrific warranty दोस्तों इस AC का price आपको करीब करीब 30,000 रूपीस के आपको मिल जाएगा तो आप चाहिए दोसको बिल्कुल check out कर सकते हैं दोस्तों यह वाला AC मेरी personal recommendation है आप सभी के लिए So up next we have LG inverter split ACs का पूरा मौर लेम आप अपनी stream में देख सकते हैं दोस्तों यह एक 5 star efficient AC है इतना इनी इस AC के cooling capacity आपको 3470 watts देने को मिल सकती है इस AC capacity आपको 1 ton देने को मिल जाएगी यार कि दोस्तों कि इस AC के अंदर आपको मिल जाता है AI dual inverter compressor जो कि बहुत ज़गा smartly और efficiently act करने वाला है दोस्तों यह एक 6 in 1 convertible AC है यानि कि दोस्तों आप उसको 6 different capacities में इस AC को totally run कर सकते हैं प्लस दोस्तों कमाल की चीज़ यह है कि इस AC को आप totally Wi-Fi से operate कर सकते हैं यानि कि दोस्तों LG ThinQ app के थूँ इसको आपने connect करना है आप इस AC को कहीं से भी और किदर से भी totally operate कर सकते हैं दोस्तों इस AC में आपको मिल जाएंगे voice control यानि कि Amazon Alexa और Google Assistant का totally support भी है totally आपकी voice से operate को आप कर सकते हैं दोस्तों इस AC में आपको मिल जाएंगा 4-way air swing कमाल की चीज़ यह दोस्तों कि इस AC के अंदर आपको anti allergic filter के साथ साथ मिल जाता है HD filter bleed plus anti virus protection भी है उसे पूरा AC air purifier के साथ साथ dehumidifier का काम भी करता है दोस्तों इस AC के अदर आप काफी असानी से high ambient operation run कर सकते हैं प्लस आप smart diagnosis भी कर सकते हैं यानि कि कोई भी दिक्कत आपके AC में आप दोस्तों आपको totally AC पहले ही aware कर देगा प्लस आपर दोस्तों इस AC के अदर आपको मिल जाता है copper condenser प्लस कवार की चीज़ यह है कि आपको बहार मिल जाती है ocean black protection भी जो की best रहती है दोस्तों आप ए condenser को harsh weather conditions बचाने के लिए प्लस यह totally anti corrosion भी होती है दोस्तों इस AC की जॉपके noise levels है इस AC की IC rating आपको 4.7 दिनको मिल सकती है दोस्तों इस AC की IC rating आपको 4.7 दिनको मिल सकती है दोस्तों इस AC का प्राइस आपको करीब 31,000 रूपीस के आप मिल जाएगा तो आप चाहें दोसको बिल्कुर check out कर सकते है दोस्तों ये थे आज के my top 5 best one turn ACs याद की दोस्तों की मेरी आने वली वीडियो best two turn ACs की ओपर होने वाली है तो अगर आप कुस्तों को देखना चाहते हैं तो आप चाहल को subscribe कर सकते हैं ताकि आपके बाश जट से notification भी आजाए दोस्तों कोई doubt एकोईड आपके दिवाब में फिर भी रह जाती है ताब मुस्ते ये चीज़ कॉमेशेश में पूल सकते हैं क्योंकि मैं आपके comment कर रप्लाइ करना बिल्कुल भी नहीं बूलता इस वीडियो को like कर देंगे और share कर देंगे तो आज से वाई बहुत जाता हेल्पी हो जाती है चलिए पर मैं साहर बिलूंगा आप से लिए वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई